हेलो दोस्तों, good morning, welcome to GP online classes. तो GP Online Classes में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, क्लास को और देरी किए बिना एक शानदार मोटिवेशन के साथ हम अपनी क्लास का आगाज करते हैं। मुश्किल इस दुनिया में कुछ भी नहीं, कि मुश्किल इस दुनिया में कुछ भी नहीं, फिर भी लोग इरादे तोड़ देते हैं। अगर दिल में हो कुछ करने की चाहत तो सितारे भी अपनी जगह छोड़ देते हैं, सितारे भी अपनी जगह छोड़ देते हैं। चलिए दोस्तों, इसी के साथ स्टार्ट करते हैं हम पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। Where is the famous Hussain Sagar lake situated in? प्रसिद्ध हुसैन सागर झील कहाँ स्थित है? तो दोस्तों अगर हम बात करें हुसैन सागर झील की, किसकी बात करें? हुसैन सागर झील। जल्दी से दोस्तों आप लोग कमेंट बॉक्स में इसका आंसर छापिए। हुसैन सागर झील दोस्तों यह हैदराबाद, हैदराबाद व सिकंदराबाद में स्थित है। हैदराबाद व सिकंदराबाद में स्थित है। कौन सा? हमारा हुसैन सागर झील। तो हमारे ऑप्शन में क्या दिया है? हैदराबाद। अब दोस्तों हैदराबाद व सिकंदराबाद को जुड़वा शहर कहा जाता है। जल्दी से आप लोग छापते रहिए, क्या कहा जाता है? जुड़वा शहर कहा जाता है। दोस्तों हैदराबाद को निजामों का शहर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हैदराबाद को निजामों का शहर कहा जाता है। दोस्तों अगर हम बात करें तो हैदराबाद में ही क्या है? चार मीनार। हैदराबाद में ही क्या है? चार मीनार। कहाँ स्थित है दोस्तों? हैदराबाद में। और इसका निर्माण किसने करवाया था? आप लोग जल्दी से छाप दीजिए, इसका निर्माण किसने करवाया था? हैदराबाद में ही दोस्तों गोलकुंडा है। गोलकुंडा ये भी कहाँ है? हैदराबाद में। कहाँ पर है? हैदराबाद में। तो ये दोनों चीजें कहाँ पर है? हैदराबाद में। दोस्तों चार मीनार का निर्माण करवाया था कुली कुतुब शाह ने। कुली कुतुब शाह ने किसका निर्माण किया था? चार मीनार का निर्माण करवाया था। चार मीनार कहाँ है? हैदराबाद में है। कहाँ पर है? हैदराबाद। चलिए अगर हम दोस्तों बात करें कि झीलों के अध्ययन को क्या कहा जाता है, तो झीलों के अध्ययन को the study of lakes is known as, झीलों के अध्ययन को लिम्नोलॉजी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लिम्नोलॉजी कहा जाता है। तो ये चीजें आपको ध्यान रखना। अगर हम कोलकाता की बात करेंगे तो कोलकाता को डायमंड हार्बर कहा जाता है। दोस्तों कोलकाता शहर को किसने बसाया था, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। तो ये किसने बसाया था? जॉब चार्नॉक ने। किसने बसाया था? जॉब चार्नॉक ने। जॉब चार्नॉक ने इसको बसाया था। चलिए लखनऊ को क्या बोला जाता है? नवाबों का शहर। नवाबों का शहर किसे कहा जाता है? लखनऊ को। लखनऊ में ही क्या स्थित है? बड़ा इमामबाड़ा स्थित है। क्या स्थित है? बड़ा इमामबाड़ा। बड़ा इमामबाड़ा स्थित है। कहां पर? लखनऊ में। चलिए दोस्तों अगर हम बात करें हैदराबाद, तो हैदराबाद ये मूसी नदी के किनारे स्थित है। किस नदी के किनारे? मूसी नदी के किनारे स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। दोस्तों सतमाला सतमाला पहाड़ियां निम्नलिखित में से किस राज्य में है? सतमाला पहाड़ियां निम्नलिखित में से किस राज्य में है? तो दोस्तों जो सतमाला पहाड़ियां हैं, सतमाला पहाड़ियां, सतमाला पहाड़ी जो है ये महाराष्ट्र के नासिक जिले में है। कहाँ पर है? महाराष्ट्र के नासिक जिले में है। महाराष्ट्र के नासिक जिले में स्थित है, महाराष्ट्र के नासिक जिले में। तो आंसर क्या है? गुजरात, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र। तो कहाँ पर है? महाराष्ट्र के नासिक जिले में। दोस्तों ये जो हमारा पश्चिमी घाट है यानी सह्याद्री, सह्याद्री पर्वत का भाग है, सह्याद्री पर्वत का भाग है। कौन सा? सतमाला पहाड़ी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? महाराष्ट्र। अगर हम राजस्थान की बात करेंगे तो राजस्थान में अरावली की पहाड़ियां कौन सी है? अरावली की पहाड़ियां। और ये दोस्तों सबसे पुरानी पहाड़ियां हैं अरावली की पहाड़ियां। कहां पर है दोस्तों? राजस्थान में। इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है दोस्तों? इसकी ऊंची चोटी है गुरु शिखर। कौन सी है? गुरु शिखर। इसकी लम ऊंचाई कितनी है दोस्तों? जल्दी से आप लोग छाप दीजिए कि इसकी ऊंचाई कितनी है। जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में छाप दीजिए कि गुरु शिखर पर्वत की ऊंचाई कितनी है। तो दोस्तों इसकी ऊंचाई कितनी है? 1722 मीटर। कितनी है? 1722 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, स्टार्टअप इंडिया कार्यक्रम कब शुरू किया गया? तो दोस्तों ये स्टार्टअप इंडिया कार्यक्रम 16 जनवरी 2016 को किया गया। कब शुरू किया? 16 जनवरी 2016 को। दोस्तों ये योजना क्या था कि दोस्तों बैंक से लोन देकर, बैंक से लोन देकर वित्तीय सहायता प्राप्त करना, वित्तीय सहायता देना, वित्तीय सहायता देना, बैंक से लोन देकर लोगों को दोस्तों वित्तीय सहायता देना, इसे हम क्या बोलते थे? स्टार्टअप इंडिया। क्या बोलते थे? स्टार्टअप इंडिया। दोस्तों ये उस समय के वित्त मंत्री अरुण जेटली जी के समय में, अरुण जेटली जी के समय में ये आया था स्टार्टअप इंडिया, स्टार्टअप इंडिया। दोस्तों एक महत्वपूर्ण योजना है प्रधानमंत्री जनधन योजना। जल्दी से आप बताइए जनधन योजना ये कब स्टार्ट हुआ? तो दोस्तों प्रधानमंत्री जनधन योजना ये 28 अगस्त 2014 को स्टार्ट हुआ। कब? 28 अगस्त 2014 को। किसने स्टार्ट किया? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी में ने कि हर परिवार का दोस्तों बैंक में खाता होना चाहिए, हर परिवार का, हर परिवार का बैंक खाता खुलवाया गया। हर परिवार का बैंक खाता खुलवाया गया इस जनधन योजना में, इस जनधन योजना में। क्लियर है दोस्तों? तो ये कब आई? 28 अगस्त 2014 को, 28 अगस्त 2014 को। दोस्तों एक महत्वपूर्ण योजना और है आयुष्मान भारत योजना। आयुष्मान भारत योजना, इसके बारे में भी थोड़ा हमें दोस्तों जानना चाहिए। आयुष्मान भारत योजना दोस्तों, इस योजना के तहत, इस योजना के तहत दोस्तों हमें 5 लाख का चिकित्सा हेल्थ, 5 लाख का चिकित्सा सहायता भारत सरकार द्वारा दिया जाता है। 5 लाख का चिकित्सा सहायता भारत सरकार द्वारा दिया जाता है। तो ये याद रखना है आयुष्मान भारत योजना। आप लोग बताइए आयुष्मान भारत योजना कब शुरू की गई? तो दोस्तों ये 23 सितंबर 2018 को झारखंड की राजधानी रांची से शुरू हुआ। कहां से? रांची से शुरू हुआ। झारखंड की राजधानी रांची से शुरू हुआ। कौन सा? आयुष्मान भारत योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपके स्क्रीन पर, द फ्यूचर ऑफ इंडिया पुस्तक किसने लिखा? तो दोस्तों द फ्यूचर ऑफ इंडिया पुस्तक किसने लिखा? बिमल जलान ने। किसने लिखा? बिमल जलान ने लिखा। द फ्यूचर ऑफ इंडिया पुस्तक किसने लिखा? बिमल जलान ने। अगर दोस्तों हम बात करें चेतन भगत की, तो इन्होंने लिखा one Indian girl, one Indian girl, half girlfriend, half girlfriend पुस्तक किसकी है? ये दोस्तों चेतन भगत जी की है। दोस्तों इन्होंने लिखा रिवॉल्यूशन, रिवॉल्यूशन 2020, रिवॉल्यूशन 2020 और लिखा three mistake of my life, three mistake of my life. ये सारी पुस्तक याद रखना है दोस्तों चेतन भगत की, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा। अमर्त्य सेन दोस्तों ये कौन है? ये अर्थशास्त्री हैं। कौन है? अर्थशास्त्री हैं। इन्हें उन्नीस सौ अंठानवे में, उन्नीस सौ अंठानवे में नोबेल पुरस्कार मिला। क्या मिला? नोबेल पुरस्कार मिला। किसके क्षेत्र में? अर्थशास्त्र के क्षेत्र में। दोस्तों अभिषेक नायर ये क्रिकेटर हैं। कौन है? ये क्रिकेटर हैं और वर्तमान में ये के के आर के का मैनेजमेंट संभालते हैं। के के आर का मैनेजमेंट संभालते हैं अभिषेक नायर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से किसे साहित्य का अकादमी पुरस्कार मिला? तो दोस्तों सबसे पहले तो बात आएगी कि साहित्य अकादमी पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार की स्थापना कब की गई? साहित्य अकादमी पुरस्कार की स्थापना दोस्तों उन्नीस सौ चौवन में किया गया। कब किया गया? उन्नीस सौ चौवन में। और दोस्तों सबसे पहले, सबसे पहले 1955 में यह पुरस्कार माखनलाल चतुर्वेदी को दिया गया। किसको दिया गया? माखनलाल चतुर्वेदी को।
माखनलाल चतुर्वेदी को यह पुरस्कार दिया गया। माखनलाल चतुर्वेदी को यह पुरस्कार दिया गया। अब देखो हमसे पूछा है दोस्तों 2019 का, तो दोस्तों 2019 का साहित्य अकादमी पुरस्कार किसको दिया गया? शशि थरूर को। किसको दिया गया? शशि थरूर को। और किसके लिए दोस्तों? इनकी कृति कौन थी? एन एरा ऑफ डार्कनेस। ये भी क्वेश्चन दोस्तों आपसे पूछा जा सकता है, एन एरा ऑफ डार्कनेस। इसके लिए इन्हें दोस्तों 2019 का साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया। किसे दिया गया? शशि थरूर को। दोस्तों ये कांग्रेस के नेता हैं। कौन? शशि थरूर। विराट कोहली दोस्तों ये क्रिकेटर हैं। विराट कोहली क्या हैं? और दोस्तों ये हमारे क्या हैं? अमिताभ बच्चन ये हमारे नायक हैं। दोस्तों यशवंत सिन्हा ये दोस्तों राष्ट्रपति के लिए दोस्तों जो हमारे राष्ट्रपति का चुनाव हुआ था, राष्ट्रपति के विपक्ष की तरफ से खड़े थे दोस्तों, द्रौपदी मुर्मू के विपक्ष में कौन? यशवंत सिन्हा। चलिए इतनी बातें हमें याद रखना है इनके बारे में। तो साहित्य अकादमी पुरस्कार उन्नीस सौ चौवन में सबसे पहले 1955 में माखनलाल चतुर्वेदी को दिया गया। 2019 को में शशि थरूर को दिया गया। किसके लिए? An era of darkness. Next question, the parrot green sari पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the author of the book the parrot green sari? इसके लेखक कौन है दोस्तों? तो ये हैं नवनीत सेन। कौन है? नवनीत सेन है। इसके लेखक कौन है दोस्तों? नवनीत सेन। तो दोस्तों इन्होंने इसको किस भाषा में लिखा था ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तो इन्होंने इसे बांग्ला भाषा में लिखा था। किस भाषा में लिखा था? बांग्ला भाषा में। तो दोस्तों इसको ट्रांसलेट किसने किया? इसको ट्रांसलेट किया दोस्तों टुटुन मुखर्जी ने। किसको? टुटुन मुखर्जी ने इसको दोस्तों ट्रांसलेट किया। तो ये भी याद रखना है, टुनटुन मुखर्जी ने इसको क्या किया? ट्रांसलेट किया। क्या किया? ट्रांसलेट किया। तो इसका सही आंसर हो जाएगा नवनीता सेन ने। बांग्ला भाषा में लिखा गया था, ट्रांसलेट किया टुनटुन मुखर्जी ने। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, जलियांवाला बाग नरसंहार किस वर्ष हुआ? तो दोस्तों आपको पता है कि 13 अप्रैल 1919 को, 13 अप्रैल 1919 को दोस्तों पंजाब के अमृतसर शहर में एक सभा हो रही थी जिसमें जनरल डायर ने, किसने? जनरल डायर ने भरी सभा में गोली चला दी, जिसमें दोस्तों 400 लोग मारे गए, 400 लोग मारे गए और 1000 क्या हो गए दोस्तों? घायल हो गए। इसी घटना को जलियांवाला बाग नरसंहार कहा जाता है।
दोस्तों अगर हम बात करें गोल्डन टेम्पल, स्वर्ण मंदिर, गोल्डन टेम्पल ये कहाँ पर है? अमृतसर में है। कहाँ पर है? अमृतसर में है। दोस्तों 13 अप्रैल 1919 को जब जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ उस समय वाइसराय कौन था? ये भी आपको याद रखना है। उस समय वाइसराय था लॉर्ड चेम्सफोर्ड। कौन था? लॉर्ड चेम्सफोर्ड था उस समय वाइसराय। कौन था? लॉर्ड चेम्सफोर्ड। दोस्तों एक क्वेश्चन और आपको पूछता है कि भारत की आजादी के समय, भारत की आजादी के समय वाइसराय कौन था? जल्दी से आप लोग छाप दीजिए। भारत की आजादी के समय वाइसराय कौन था? तो भारत की आजादी के समय वाइसराय कौन था? लॉर्ड माउंटबेटन था। चलिए तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? 1919 में। कब हुआ? 1919 में जलियांवाला बाग नरसंहार हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, किस अधिनियम को ब्लैक बिल के नाम से जाना जाता है? ब्लैक बिल के नाम से जाना जाता है। दोस्तों इसे हम बोलते हैं काला कानून। दोस्तों हमने पहले भी बता चुके हैं कि जो हमारा रोलेट एक्ट है, क्या है? रोलेट एक्ट को, रोलेट एक्ट ये कब आया दोस्तों? ये आया 1919 में। तो दोस्तों ये इस, इसके समय कौन था वाइसराय? तो यही था लॉर्ड चेम्सफोर्ड। इसको भी याद रखना है, कौन था? लॉर्ड चेम्सफोर्ड। दोस्तों रोलेट एक्ट 1919 में आया। इसे दोस्तों काला कानून कहा जाता है क्योंकि इसे दोस्तों बिना अपील व बिना दलील का कानून कहा जाता है। बिना अपील व बिना दलील का कानून कहा जाता है। इसमें दोस्तों किसी भी व्यक्ति को अगर उसकी वारंट नहीं है फिर भी उसको गिरफ्तार किया जा सकता था दोस्तों शक के आधार पर, इसलिए इसे क्या कहा गया? इसे कहा गया दोस्तों बिना अपील व बिना दलील का कानून। किसे कहा गया? रोलेट एक्ट को। अगर हम बात करें दोस्तों पिट्स इंडिया एक्ट, तो ये 1784 में आया। कब आया? 1784 में आया पिट्स इंडिया एक्ट। भारत परिषद अधिनियम दोस्तों ये 1861 में आया। कब आया? भारत परिषद अधिनियम 1861 में आया। भारत परिषद अधिनियम 1861 में किसके समय दोस्तों? लॉर्ड कैनिंग के समय। किसके समय? लॉर्ड कैनिंग के समय। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, नींबू और संतरे में कौन सा अम्ल होता है? तो जल्दी से छापिए दोस्तों। नींबू, नींबू में होता है दोस्तों साइट्रिक अम्ल। क्या होता है? साइट्रिक अम्ल। नींबू में होता है कौन सा? साइट्रिक अम्ल। चलिए पालक व टमाटर में कौन सा अम्ल होता है? जल्दी से छाप दीजिए। टमाटर व पालक में होता है ऑक्जेलिक अम्ल। कौन सा होता है? ऑक्जेलिक अम्ल, ऑक्जेलिक अम्ल।
चलिए, सेब में होता है मैलिक एसिड। क्या होता है? Malic acid, malic acid. सेब में क्या होता है? Malic acid. दोस्तों सिरका में कौन सा होता है? फटाफट छापिए। सिरका में होता है एसिटिक एसिड। क्या होता है? Acetic acid. दोस्तों इसका फार्मूला क्या होता है? C H three C double O H. इसे बोलते हैं एथेनॉइक अम्ल। क्या बोलते हैं? एथेनॉइक अम्ल। ये भी आपको याद रखना है। दोस्तों अगर हम बात करें चींटी में, तो चींटियों में दोस्तों होता है फार्मिक एसिड। क्या होता है? Formic acid. दोस्तों अगर कभी भी आपको चींटी काटती है तो आपको क्या होता है? जलन होता है और खुजली होती है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर फॉर्मिक एसिड होता है, H C double O H. इसको हम क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं मेथेनोइक एसिड। क्या बोलते हैं? Methanoic acid, methanoic acid. दोस्तों जो हमारा घास होता है, जो हमारा घास होता है उसमें कौन सा अम्ल होता है? बेंजोइक अम्ल। कौन सा अम्ल होता है? बेंजोइक अम्ल। तो इतनी चीजें आपको छाप के रखना है। तो नींबू में कौन सा होता है? साइट्रिक अम्ल। दोस्तों नींबू का पीएच मान कितना होता है? 2.2 से 2.4 होता है। इसका क्या पीएच मान क्या होता है? पीएच मान। ये क्वेश्चन दोस्तों आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि नींबू का पीएच मान कितना होता है? 2.2 से 2.4। दोस्तों पीएच पैमाने की खोज सोरेनसन ने की थी। किसने की थी? सोरेनसन। अगर 7 से कम है तो उसे एसिड बोलते हैं, 7 से ज्यादा है तो उसे बेस बोलते हैं। और शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? 7 होता है। अगर प्योर वाटर की बात करें तो शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? 7। चलिए, जो हमारा प्योर वाटर होता है यह विद्युत का क्या होता है? बैड कंडक्टर होता है। क्या होता है? Bad conductor. नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। चलिए, कौन सा लेख अस्पृश्यता के उन्मूलन को सुनिश्चित करता है? अस्पृश्यता दोस्तों अनटचेबिलिटी, अनटचेबिलिटी कौन सा मैंने बताया था? 17, 17 मतलब खतरा। 14 दोस्तों फटाफट छापिए, विधि के समक्ष समानता, विधि के समक्ष समानता आर्टिकल नंबर 14 में। 15 में किसी भी व्यक्ति को धर्म जाति के आधार पर, धर्म जाति के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा, धर्म जाति के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। ये किसमें कहा गया दोस्तों? ये कहा गया आर्टिकल नंबर 15 में। 16 में क्या कहा गया कि दोस्तों जो भी हमारी सरकारी नौकरी यानी लोक प्रयोजन, सरकारी नौकरियों में समान अवसर दिए जाएंगे, सरकारी नौकरियों में समान अवसर प्रदान करना, ये आर्टिकल नंबर कौन कहता है? 16। और 17 में खतरा, 17 में खतरा। 18 में दोस्तों उपाधियों का अंत किया गया है। क्या किया गया है? उपाधियों का अंत, उपाधियों का अंत किया गया है। चलिए 19 में क्या है? अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, जल्दी से छाप दीजिए। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता किसमें है? ये है दोस्तों आर्टिकल नंबर 19 में। 21 में क्या है दोस्तों? प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार, यानी कोई भी व्यक्ति अपनी मर्जी से प्राण नहीं दे सकता, ये कानूनी अपराध है। प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार।
दोस्तों अनुच्छेद बत्तीस को, अनुच्छेद बत्तीस को संविधान की आत्मा कहा जाता है। ये किसने कहा है? संविधान की आत्मा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अनुच्छेद बत्तीस को संविधान की आत्मा कहा है। चलिए, सह्याद्री श्रेणी का दूसरा नाम है दोस्तों, क्या नाम है जल्दी से बताइए। तो सह्याद्री श्रेणी का दूसरा नाम क्या है? पश्चिमी घाट। क्या है? पश्चिमी घाट। पूर्वी घाट को हम बोलते हैं दोस्तों महेंद्रगिरी। जल्दी से छाप लीजिए, पूर्वी घाट को हम क्या बोलते हैं? महेंद्रगिरी। क्या बोलते हैं? महेंद्रगिरी। जहां पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट मिलती हैं दोस्तों उसे क्या कहते हैं? पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट जहां मिलते हैं उसे क्या बोलते हैं? जल्दी से आप लोग छापिए कमेंट बॉक्स में। जहां पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट मिलते हैं दोस्तों उसे हम बोलते हैं नीलगिरी की पहाड़ियां। क्या बोलते हैं? नीलगिरी की पहाड़ियां, नीलगिरी की पहाड़ियां। दोस्तों नीलगिरी की पहाड़ियां केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु में है। दोस्तों इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? डोडा बेटा। कौन सा है? डोडा बेटा इसकी सबसे ऊंची चोटी है। डोडा बेटा क्या है? इसकी सबसे ऊंची चोटी है। इसकी ऊंचाई कितनी है? दो हज़ार छह सौ सैंतीस मीटर। दो हज़ार छह सौ सैंतीस मीटर इसकी ऊंचाई है डोडा बेटा की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। रेड क्लिफ रेखा किसके बीच है? तो रेड क्लिफ रेखा दोस्तों भारत और पाकिस्तान के बीच है। किसके बीच है? भारत और पाकिस्तान के बीच। भारत और चीन के बीच मैकमोहन रेखा, मैकमोहन रेखा भारत व चीन के बीच है। अब देखिए फर्स्ट जल्दी से छापिए, डूरंड रेखा किसके बीच में है? डूरंड रेखा किसके बीच में है? हिडनबर्ग किसके बीच में है? हिडनबर्ग किसके बीच में है? जल्दी से आप लोग छापिए। मैगिनॉट किसके बीच में है? अड़तीसवीं समांतर रेखा, अड़तीस पैरेलल लाइंस, उनचास उनचासवीं समांतर रेखा। ये आपको जल्दी से छापना है, जल्दी से छापिए आप लोग कमेंट बॉक्स में, सभी लोग जल्दी से आंसर छापिए। डूरंड रेखा दोस्तों पाकिस्तान व एंड अफगानिस्तान, पाकिस्तान एंड अफगानिस्तान के बीच कौन सा है डूरंड रेखा? हिडनबर्ग जर्मनी व पोलैंड के बीच है। कौन सा? जर्मनी व पोलैंड के बीच है। जर्मनी व पोलैंड के बीच कौन सा? हिडनबर्ग। मैगिनाट जर्मनी व फ्रांस के बीच, जर्मनी व फ्रांस के बीच है। अड़तीसवीं समांतर रेखा उत्तर कोरिया, उत्तर कोरिया व दक्षिण कोरिया, उत्तर कोरिया व दक्षिण कोरिया के बीच में है कौन सा? अड़तीसवीं। उनचासवीं समानता रेखा यूएसए व कनाडा के बीच है। किसके बीच है? यूएसए व कनाडा के बीच। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट, जर्मनी और पोलैंड के बीच, भारत अफगानिस्तान के बीच कौन सा है? डूरंड रेखा। कौन सा है? डूरंड रेखा। दोस्तों डूरंड रेखा जो है आप देखेंगे तो ये पाकिस्तान अफगानिस्तान के बीच है, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच भी बताता है, अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच, भारत और पाकिस्तान के बीच भी बताता है। क्लियर है? तो आप याद रखिएगा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच कौन सा है? डूरंड रेखा, या भारत व अफगानिस्तान के बीच कौन सा है? डूरंड रेखा। तो कंफ्यूज नहीं होना है। क्लियर है? चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का एक धर्मनिरपेक्ष राज्य के रूप में वर्णित करता है? तो जो दोस्तों संविधान की जो प्रस्तावना है, संविधान की क्या है? प्रस्तावना है, यह भारत को एक धर्मनिरपेक्ष राज्य वर्णित करता है। दोस्तों आप लोग बताइए, संविधान की प्रस्तावना में समाजवाद शब्द और बंधुत्व जैसे शब्द ये कहां से लिए गए हैं? ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। मौलिक अधिकार दोस्तों ये अमेरिका से लिया गया है। मौलिक अधिकार कहां से लिया गया? अमेरिका यानी यूएसए से दोस्तों लिया गया है। और दोस्तों 12 से 35, अनुच्छेद 12 से 35 क्या है? ये हमारा मौलिक अधिकार है। अगर हम बात करें दोस्तों डीपीएसपी, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत, ये दोस्तों आयरलैंड से लिया गया है। कहां से लिया गया है? आयरलैंड से लिया गया है। दोस्तों ये 36 से इक्यावन तक है, अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक है। कौन सा? डीपीएसपी। पांचवी अनुसूची में दोस्तों एससी व एसटी के अधिकारों का संरक्षण है, एसटी और एससी के अधिकारों का संरक्षण है। दोस्तों असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम को छोड़कर, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम को छोड़कर। तो दोस्तों संविधान की प्रस्तावना में समाजवाद व बंधुत्व कहां से लिए गए हैं? फ्रांस से। कहां से लिया गया है? फ्रांस से लिया गया है। कहां से लिया गया है? फ्रांस से लिया गया है। जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। चलिए आयरलैंड से डीपीएसपी लिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, राज्यसभा की अधिकतम संख्या कितनी होती है? दोस्तों अगर हम बात करें राज्यसभा की, किसकी बात करें? राज्यसभा की। तो दोस्तों राज्यसभा को हम बोलते हैं स्थायी सदन। क्या बोलते हैं? स्थायी सदन। क्योंकि दोस्तों प्रत्येक दो वर्ष बाद, दो वर्ष बाद दोस्तों इसके एक तिहाई सदस्य सेवानिवृत्त हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं? एक तिहाई सदस्य रिटायर होते हैं, जिसे हम हिंदी में बोलते हैं सेवानिवृत्त हो जाते हैं, सेवानिवृत्त होते हैं। दोस्तों राज्यसभा को स्थायी सदन कहते हैं। यह दोस्तों कभी भंग नहीं होता, कभी भंग नहीं होता। क्यों दोस्तों? क्योंकि इसके एक तिहाई सदस्य रिटायर होकर पुनः चुन लिए जाते हैं, कभी भंग नहीं होता। तो दोस्तों राज्यसभा की अधिकतम संख्या कितनी है? 250। कितनी है? 250। 238 दोस्तों इलेक्टेड हैं और 12 मनोनीत करते हैं। कौन? राष्ट्रपति। कौन मनोनीत करते हैं? राष्ट्रपति। राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 250।
क्या हो जाएगा? 250। दोस्तों इसका वर्णन अनुच्छेद 80 में किया गया है। किसमें किया गया है? अनुच्छेद 80 में राज्यसभा का वर्णन किया गया है। चलिए नेक्स्ट, प्रसिद्ध पुस्तक आनंद मठ किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों आनंद मठ जो पुस्तक लिखी गई है ये बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय के द्वारा लिखी गई है। दोस्तों इसी आनंद मठ से जो हमारा वंदे मातरम है, क्या है? वंदे मातरम, वंदे मातरम जो हमारा राष्ट्रगीत है, क्या है? राष्ट्रगीत है वंदे मातरम। दोस्तों ये किसने लिखा है? बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने। कहां से लिखा है? आनंद मठ से इसको लिखा गया है। किस भाषा में दोस्तों? ये बांग्ला भाषा में। किस भाषा में? बांग्ला भाषा में, बांग्ला भाषा में। अगर हम सरोजिनी नायडू की बात करें तो इसे भारत की कोकिला। दोस्तों यह भारत की पहली महिला राज्यपाल हैं, पहली महिला राज्यपाल, पहली महिला राज्यपाल कौन है? सरोजिनी नायडू। कहाँ की? ये उत्तर प्रदेश की बनी थी। कहाँ की? उत्तर प्रदेश की। दोस्तों सरोजिनी नायडू ने, सरोजिनी नायडू ने कानपुर अधिवेशन, कौन सा? कानपुर अधिवेशन 1925 में कांग्रेस की अध्यक्षता की थी। कांग्रेस की अध्यक्षता की किसने? सरोजिनी नायडू ने। 1925 के अधिवेशन में कांग्रेस की अध्यक्षता की। यह भारत की पहली महिला राज्यपाल रही हैं। कहाँ की? उत्तर प्रदेश राज्य की। आप लोग दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताइए भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी, ये बताना है कौन थी और किस राज्य की थी। अगर रविन्द्रनाथ टैगोर की बात करें दोस्तों तो इन्होंने राष्ट्रगान लिखा है। क्या लिखा है? राष्ट्रगान, नेशनल एंथम जनगणमन। क्या लिखा है? जन गणमन। किसने लिखा है? रविन्द्रनाथ टैगोर ने। दोस्तों इन्हें पुरस्कार दिया गया, इतना भी ध्यान रखना है। नोबेल पुरस्कार दिया किसके लिए? गीतांजलि के लिए। किसके लिए? गीतांजलि के लिए इन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया। चलिए जल्दी से छापिए। तो दोस्तों पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो ये थी सुचेता कृपलानी। कौन थी? सुचेता कृपलानी। ये भी कहाँ थे? ये भी यूपी में। कहां पर? यूपी में। चलिए नेक्स्ट, वह देश जिसे राइजिंग सन के रूप में जाना जाता है। दोस्तों उगते सूरज का देश, जल्दी से छाप दीजिए, इसका आंसर क्या होगा? उगते सूरज का देश किसे कहा जाता है दोस्तों, जल्दी से बताइए। दोस्तों आप लोग वन लाइनर में हमेशा पढ़ते हैं मिसलिनियस में, उगते सूरज का देश किसे कहा जाता है? जापान को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? जापान को। चलिए किसे कहा जाता है? जापान। जापान की मुद्रा क्या है, जल्दी से छापिए। जापान की मुद्रा है एन। क्या है? एन। वहां की संसद का नाम क्या है, जल्दी बताइए। वहां की संसद का नाम है डाइट। क्या नाम है? डाइट। क्या नाम है, जल्दी से बोलिए। डाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य गुजरात में है? तो फटाफट छापिए।
गुजरात में कौन सा है जल्दी से बताइए? गरबा और डांडिया। गरबा और डांडिया गुजरात में है। दोस्तों पंजाब की बात करें तो पंजाब में कौन सा है जल्दी से बताइए? गिद्धा और भांगड़ा। गिद्धा और भांगड़ा कहां पर है? पंजाब में। गिद्धा और भांगड़ा कहां है? पंजाब में। अगर हम बात करें दोस्तों केरल की, तो केरल में कौन सा है? तो कथकली कहाँ है, का है? केरल का। कथकली, कलारी पट्टू, कथकली और कलारी पट्टू कहाँ का है? केरल का है। अगर हम बात करें यूपी की, किसकी बात करें? यूपी, रामलीला, फटाफट छापिए, रामलीला, नौटंकी, रामलीला, नौटंकी। दोस्तों ये रामलीला नहीं, क्या है? रासलीला। क्या है? रासलीला, नौटंकी, कजरी, छोरा, चरकुला, ये सब कहाँ के हैं दोस्तों? उत्तर प्रदेश के हैं। कहाँ के हैं? उत्तर प्रदेश के। अगर हम राजस्थान की बात करें, किसकी बात करें? राजस्थान की, तो घूमर कौन सा है? घूमर, कठपुतली और कालबेलिया, ये सारे कहाँ के हैं? ये हैं हमारे, जल्दी बताइए कहाँ के हैं? ये हमारे हैं राजस्थान के। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा गरबा। गरबा कहाँ का है दोस्तों? गुजरात का है। गरबा कहाँ का है? गुजरात का। चलिए नेक्स्ट, प्रथम सत्याग्रह अभियान और गांधी जी की शुरुआत हुई थी। तो दोस्तों गांधी जी ने पहला सत्याग्रह कब किया? 1917 में इन्होंने किया था चंपारण। क्या किया था? चंपारण सत्याग्रह। जल्दी से बताइए चंपारण सत्याग्रह किसके लिए दोस्तों? नील के खेती के विरोध में। नील की खेती के विरोध में इन्होंने आंदोलन किया था चंपारण। दोस्तों ये चंपारण कहाँ है? तो ये चंपारण दोस्तों बिहार में है। चंपारण कहाँ पर है? बिहार में। बिहार में ही दोस्तों क्या है? नालंदा विश्वविद्यालय। कौन सा है? नालंदा विश्वविद्यालय। आप लोग बताइए नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में छाप दीजिए। दोस्तों अगर हम बात करें खेड़ा सत्याग्रह, तो ये 1918 में हुआ था। कौन सा? जल्दी बताइए 1918 में कौन सा हुआ था? खेड़ा सत्याग्रह। खेड़ा सत्याग्रह किसने शुरू किया था? महात्मा गांधी ने। 12 मार्च 1930 को, 12 मार्च 1930 को ये दोस्तों दांडी मार्च हुआ। क्या हुआ? दांडी मार्च। कहां से दोस्तों? साबरमती आश्रम से। कहां से? साबरमती आश्रम से। ये भी क्वेश्चन पूछा जाएगा कि साबरमती आश्रम की स्थापना कब हुई, तो ये भी आपको बताना है। 1917 में हुई साबरमती आश्रम की स्थापना। किसने की? महात्मा गांधी ने। किसने किया? महात्मा गांधी ने। महात्मा गांधी ने साबरमती आश्रम की स्थापना की। क्लियर है दोस्तों। बारदोली सत्याग्रह से कौन संबंधित है? तो ये सरदार वल्लभ भाई पटेल। कौन? सरदार वल्लभ भाई पटेल। दोस्तों इन्हें आयरन मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लौह पुरुष, आयरन मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। चलिए इतनी बातें हमें याद रखना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा चंपारण। क्या हो जाएगा? चंपारण। चलिए 1917 में चंपारण बिहार। दोस्तों आप लोग जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर छाप दिया करिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। नैतिकता का विज्ञान है दोस्तों, नैतिकता गुण और दोष का विज्ञान है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? गुण और दोष, यानी option number C, both A and B. आप लोग बताइए इसका आंसर क्या होगा? Morality is the science of virtues and vices. इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा? Option number C. चलिए नेक्स्ट, प्रभावी होने के लिए रिश्तों में व्यक्तियों के बीच क्या होना चाहिए दोस्तों? To be effective what must exist between individuals in the relationships. पहला है एंटीपैथी, राइवलरी, प्रतिद्वंद्विता बिल्कुल नहीं होना चाहिए दोस्तों, हिस्ट्री। इसका सही आंसर है दोस्तों में क्या होना चाहिए? इंपैथी होना चाहिए। क्या होना चाहिए? इंपैथी, यानी ऑप्शन नंबर डी। एक दूसरे के प्रति दोस्तों सहानुभूति होना चाहिए। क्या होना चाहिए? सहानुभूति होना चाहिए। जल्दी से बताइए आप लोग, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट दोस्तों, भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो दोस्तों हमने लास्ट क्लास में ही डिस्कस किया था, जो हमारा एन एच फोर्टी फोर है। कौन सा है? एन एच फोर्टी फोर, श्रीनगर से, जल्दी बताइए दोस्तों, श्रीनगर से जो हमारा कन्याकुमारी है, श्रीनगर से जो हमारा कन्याकुमारी है, इसे हम बोलते हैं एन एच फोर्टी फोर। इसकी लंबाई है दोस्तों चार हजार एक सौ बारह किलोमीटर, चार हजार एक सौ बारह किलोमीटर है श्रीनगर से कन्याकुमारी दोस्तों। तो इसका आंसर हो जाएगा एन एच फोर्टी फोर। आप मुझे बताइए कि जो स्वर्णिम चतुर्भुज योजना है, क्या है? स्वर्णिम चतुर्भुज योजना, इसका संबंध किससे है और ये कौन से दोस्तों चार महानगरों को जोड़ता है? क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा, जल्दी बताइए। तो दोस्तों स्वर्णिम चतुर्भुज योजना का संबंध किससे है दोस्तों? राष्ट्रीय राजमार्ग से है। किससे है? नेशनल हाईवे, राष्ट्रीय राजमार्ग से संबंधित है। ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसमें कौन कौन से चार महानगर है दोस्तों? दिल्ली, मुंबई, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता। ये चार शहर दोस्तों इसमें शामिल हैं। किसमें? स्वर्णिम चतुर्भुज में कौन कौन शामिल है दोस्तों? चार शहर, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता। जल्दी से आप लोग छाप दीजिए इसका आंसर कमेंट बॉक्स में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एन एच फोर्टी फोर, श्रीनगर से कन्याकुमारी चार हजार एक सौ बारह किलोमीटर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? भारत का पहला नेशनल पार्क है जिम कार्बेट। कौन सा है? Jim Corbett. इसका पुराना नाम क्या है? जल्दी से आप लोग छापिए। इसका पुराना नाम क्या है ये आपको कमेंट बॉक्स में छापना है। इसकी स्थापना कब हुई जल्दी बताइए। इसकी स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना हुई 1936 में। ये किस राज्य में है जल्दी से बताइए। ये उत्तराखंड राज्य में है। कहां पर है? ये उत्तराखंड राज्य में स्थित है। दोस्तों इसमें कौन सी नदी बहती है? तो जिम कार्बेट के अंदर रामगंगा नदी बहती है। कौन सी नदी बहती है? रामगंगा नदी बहती है। इसका पुराना नाम है दोस्तों, जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। इसका पुराना नाम है हेली नेशनल पार्क। क्या नाम है? Hailey national park. चलिए दोस्तों, हेली नेशनल पार्क। अगर काजीरंगा की बात करेंगे दोस्तों तो असम में है। जल्दी से बताइए काजीरंगा किसके लिए फेमस है? एक सींग वाले गेंडे के लिए। एक सींग वाले गेंडे के लिए फेमस है काजीरंगा नेशनल पार्क। सतपुड़ा दोस्तों ये कहां पर है? मध्य प्रदेश में है। सतपुड़ा कौन सा है? मध्य प्रदेश में। सतपुड़ा बात करें, मंडला, पन्ना, पेंच, ये सब कहाँ है? मध्य प्रदेश में। सिमलीपाल कहाँ है दोस्तों? उड़ीसा में है। सिमलीपाल कहाँ है? उड़ीसा। सिमलीपाल, भीतरकनिका, बन्नेरघट्टा, ये सब कहाँ है? उड़ीसा में है। सिमलीपाल दोस्तों कहाँ है? उड़ीसा में। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा जिम कॉर्बेट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। भारतीय संविधान को अपनाया गया दोस्तों, तो भारतीय संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया, अपनाया गया। दोस्तों आप लोग बताइए संविधान दिवस कब मनाया जाता है? जल्दी से आप बताइए संविधान दिवस कब मनाया जाता है, ये आपको पहला बताना है। 26 जनवरी 1950 को दोस्तों भारत का संविधान लागू हुआ। क्या हुआ? भारत का संविधान लागू हुआ। भारत का संविधान लागू हुआ। दोस्तों भारत का संविधान लागू हुआ। भारत के संविधान में दोस्तों बनने में बनने में 2 वर्ष 11 माह और 18 दिन का समय लगा। 2 वर्ष 11 माह और 18 दिन का समय लगा। तो संविधान दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 26 नवंबर को। कब मनाया जाता है? 26 नवंबर को। चलिए अब बताइए दोस्तों, जो भारत का संविधान है वो किस भाषा में लिखा गया है? भारत का संविधान किस भाषा में लिखा गया है? किस भाषा में लिखा गया है? तो भारत का जो संविधान है दोस्तों यह अंग्रेजी भाषा में लिखा गया था। किस भाषा में? अंग्रेजी भाषा में लिखा गया था। अंग्रेजी भाषा में लिखा गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। तो इसका आंसर सही क्या हो जाएगा? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। नेक्स्ट, राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? तो हमने आपको बताया था कि जो हमारा चुनाव आयोग है, क्या है? चुनाव आयोग, इसकी स्थापना कब हुई दोस्तों? इसकी स्थापना हुई 25 जनवरी 1950 को। 25 जनवरी, इसीलिए 25 जनवरी को मतदाता दिवस मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? मतदाता दिवस मनाया जाता है। जल्दी से बताइए क्या मनाया जाता है? मतदाता दिवस मनाया जाता है। 26 जनवरी को दोस्तों गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? रिपब्लिक डे, गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। 15 अगस्त को दोस्तों इंडिपेंडेंस डे यानी स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। और अभी हमने बताया 26 नवंबर को क्या मनाया जाता है? संविधान दिवस मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? संविधान दिवस मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? संविधान दिवस मनाया जाता है। कब? 26 नवंबर को। आप लोग बताइए दोस्तों 29 अगस्त को फटाफट कमेंट बॉक्स में छापिए, 29 अगस्त को क्या मनाया जाता है? 28 फरवरी को कौन सा दिन दिवस मनाया जाता है? और बताइए 20 अगस्त को कौन सा दिवस मनाया जाता है? आप लोग जल्दी से बताइए। 29 अगस्त को दोस्तों खेल दिवस मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? खेल दिवस मनाया जाता है। 28 फरवरी को दोस्तों राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? राष्ट्रीय विज्ञान दिवस। 20 अगस्त को सद्भावना दिवस मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? सद्भावना दिवस। क्या मनाया जाता है? सद्भावना दिवस मनाया जाता है। चलिए तो इसका सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 25 जनवरी को मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। लावड़ी नृत्य और संगीत सबसे लोकप्रिय है जिसका, तो मैंने बताया दोस्तों जो महाराष्ट्र है। क्या है? महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र में दोस्तों लावड़ी और तमाशा, लावड़ी और तमाशा कहाँ का है जल्दी बताइए। तो लावड़ी और तमाशा कहाँ का है? ये है दोस्तों महाराष्ट्र का। कहाँ है? महाराष्ट्र का। अगर हम बात करें दोस्तों आंध्र प्रदेश की, किसकी बात करें? आंध्र प्रदेश का। तो आंध्र प्रदेश का हमारा क्लासिकल डांस कौन सा है दोस्तों? कुचिपुड़ी। कौन सा है? कुचिपुड़ी। कौन सा है? कुचिपुड़ी दोस्तों आंध्र प्रदेश का क्लासिकल डांस है। कौन सा? कुचिपुड़ी। तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? लावड़ी कहाँ का है दोस्तों? तो यह है महाराष्ट्र का। महाराष्ट्र में ही दोस्तों क्या स्थित है जल्दी बताइए। महाराष्ट्र में है लोनार झील। कौन सा है? लोनार झील, जिसका निर्माण उल्का पिंड के गिरने से हुआ। ये क्वेश्चन आपसे बार बार पूछा जाता है कि महाराष्ट्र में या लोनार झील कहाँ है, ये पूछा जाएगा तो आपको बताना है महाराष्ट्र में ऐसा कौन सा झील है जिसका निर्माण उल्का पिंड के गिरने से, तो कौन सा है? लोनार झील। चलिए मेघालय में कौन सा है जल्दी बताइए। तो ये उमियम झील कहाँ है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, उमियम झील कहाँ है? मेघालय में। उमियम झील कहाँ है? मेघालय में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर।
उन चित्रों के नाम जो चमकीले रंगों, जानवरों और पक्षियों के लिए प्रतिनिधित्व करते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं दोस्तों? जल्दी से बताइए। उसे हम बोलते हैं दोस्तों पहाड़ी पेंटिंग्स। क्या बोलते हैं? पहाड़ी पेंटिंग्स। क्या बोलते हैं? पहाड़ी पेंटिंग्स। क्या बोलते हैं दोस्तों? पहाड़ी पेंटिंग्स। तो 28 का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। आप लोग बताइए दोस्तों, शिलालेखों के अध्ययन को क्या बोलते हैं? शिला लेखों के अध्ययन को क्या बोलते हैं? शिलालेखों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों शिलालेखों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? एपिग्राफी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एपिग्राफी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी सार्वजनिक अधिकारों द्वारा हितों के टकराव के मामले में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सबसे प्रत्यक्ष और तत्काल झटका देता है? तो दोस्तों the reputation of the officer, the legitimacy of the office, कार्यालय की वैधता, कार्यालय में जनता का विश्वास और भारत का संविधान, और भारत का संविधान। तो दोस्तों तत्काल कौन झटका देता है? तो दोस्तों कार्यालय की वैधता, the legislative of the office, the legitimacy of the office. तो 29 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कार्यालय की वैधता तत्काल झटका देता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट दोस्तों, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए, विसल ब्लोअर को किन संभावित नैतिक दुविधाओं का सामना करना पड़ सकता है? What are possible ethical dilemmas that a whistler blower can face? सार्वजनिक हित बनाम निजी हित, बिल्कुल। नागरिकता बनाम रोजगार, निजी लाभ बनाम नियोक्ता का लाभ, शॉर्ट टर्म व्यू बनाम लॉन्ग टर्म व्यू। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, 1 2 3, पहला दूसरा और तीसरा। इसका आंसर हो जाएगा 1 2 3, पहला दूसरा और तीसरा। सार्वजनिक हित बनाम निजी हित, नागरिकता बनाम रोजगार, निजी लाभ बनाम नियोक्ता का लाभ। दोस्तों इसका शॉर्ट टर्म व्यू बनाम लॉन्ग टर्म व्यू इसका आंसर नहीं होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 1 2 3। तो आई होप दोस्तों आपको क्लास अच्छी लगी होगी, आपने बहुत सारी चीजें सीखी होगी, नई नई चीजें जो आपके दोस्तों आने वाले एग्जाम में हेल्पफुल हो सकता है। दोस्तों आज की क्लास को अब यहीं पर हम समाप्त करते हैं। तब तक दोस्तों आप लोग अच्छे से अपनी पढ़ाई करते रहिए, आप लोग अपना ध्यान रखिए। दोस्तों कहते हैं कि मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है, पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है, हौसलों से उड़ान होती है। थैंक यू दोस्तों।